om shanti. Good morning. 31 july 2022। मीठे मीठे बाबा की मीठी मीठी मुरली का मीठा मीठा मनन हम सब फरिश्ते मिलकर बाप दादा के साथ करते हैं। आज संडे है, अव्यक्त बाप दादा रिवाइज कोर्स है इकतीस बारह इक्यानवे नाइन्टी वन। बाप दादा सामने संदली पर बैठे हैं और हम सब फरिश्ते बाप दादा के सामने बैठे हैं। बाप दादा दृष्टि दे रहे हैं और अपना वरदानी हाथ मेरे मस्तक पर रखा और मुझे स्मृति का तिलक लगाया। फिर बाबा ने अपना हाथ मेरे सिर पर रखा और मुझे वरदान दिया, बच्चे निमित्त और निर्माण भव, बच्चे निमित्त और निर्माण भव, सदा हल्का रहो बच्चे, सदा हल्का रहो। बाबा बोले आज की मुरली से क्या शिक्षाएं ली? मीठे बाबा आज तो आपने हमारा बहुत प्यारा प्यारा चार्ट बताया कि उस चार्ट को कैसे रखना है। चार्ट जो बाबा कहता ना रोज रखो, वो क्या हो? क्योंकि बाबा ने आज मुरली का हेडिंग ही लिखा कि यथार्थ चार्ट का अर्थ है प्रगति और परिवर्तन। जो हम बाबा को रात को चार्ट देते हैं, उस चार्ट में मैं रोज देखूं जो मैंने, जो कल बीत गया है और आज मैं बाबा को जो चार्ट दे रहा हूं उसमें कितनी प्रोग्रेस हुई है, चाहे एक परसेंट हुई हो। अगर मैंने पहले दिन चार्ट लिखना शुरू किया है, मेरा जी दस परसेंट प्रोग्रेस है, उससे अगले दिन ग्यारह हुई, फिर बारह हुई, ऐसे करते करते मैं अगर आज फिफ्टी सिक्सटी परसेंट पे पहुंचा हूं तो रोज मेरी प्रोग्रेस हो रही है। सिर्फ चार्ट बाबा ने बोला और लिख दिया, हमने सारा दिन की दिनचर्या जो करी, मुरली पढ़ी, अमृत वेले किया, नुमा शाम योग किया, ये तो सब करना ही करना है। किन आत्माओं को हमने ज्ञान सुनाया, मैंने अपने लिए अलग से क्या किया आज, जिससे बाबा कहे कि बच्चा आज कुछ नया करके आया है। पिछले दिन से आज का दिन मेरा और थोड़ा मैं एक स्टेप ऊपर चढ़ा हूं। मुझे खुद को खुशी हो कि मैं आत्मा अपने चार्ट से संतुष्ट हूं। अगर मैं ही संतुष्ट नहीं तो बाबा कहां से संतुष्ट होगा।
और ये भी नहीं है कि मैं जी हंड्रेड परसेंट पे नहीं पहुंचा तो मैं संतुष्ट नहीं हूं, नहीं, बस इतना ही कर लूं ना मैं आत्मा कि कल मेरे पचास परसेंट था, आज मेरा इक्यावन परसेंट है, फिर बावन है, ऐसे धीरे धीरे बढ़ रहा है ना, तो भी मैं खुश हूं। मेरा बाबा भी मुझसे खुश है कि बच्चा रोज कुछ ना कुछ मेहनत कर रहा है ना, आगे बढ़ रहा है ना, तो वो है यथार्थ चार्ट। अगर मेरी प्रगति नहीं हो रही, मेरा परिवर्तन ही नहीं हो रहा, सामने वाली आत्मा कहे कि पहले इसमें ये था, अब ये ये चेंज हुआ है, मैं आत्मा बाबा की बनी, बाबा ने मुझे चुना, उसके बाद मेरे अंदर, मेरे संस्कारों के अंदर, मेरी बोलचाल के अंदर मेरे में कितना परिवर्तन आया। जो भी सामने वाली आत्माएं उनको लगे कि नहीं इनको कुछ मिला है, तो ये चार्ट है। तो मैं आत्मा अपने आप को चेक करूं कि मैं जो बाबा को रोज चार्ट देती हूं तो वो चार्ट देखकर बाबा खुश होता है। और रात को तो देना ही देना, अगर हर घंटे हम हर घंटे अगर बुद्धि में ही रिपीट कर लें कि मैंने इस घंटे में कुछ गलत तो नहीं किया या इस घंटे में मैंने कुछ अच्छा किया है, तो उससे क्या है कि अगला घंटा हमारा अच्छा जाएगा। अगर कहीं मेरा थोड़ा सा मैंने आलस्य किया है या कुछ अलबेलापन है मेरे अंदर, तो वो अगले घंटे में ठीक हो जाएगा। तो ये चार्ट की यथार्थ रीति जो है ना, बाबा कहते हैं जो यथार्थ चार्ट का अर्थ है वो ये है कि मैं आत्मा पर सेकंड, हर सेकंड आगे बढ़ रही हूं, हर दिन आगे बढ़ रही हूं। फिर ये क्योंकि मुरली है इकतीस दिसंबर की, नए साल की, तो बाबा नए साल के बारे में बता रहे हैं कि आज बाप दादा जो आए ना, वो अपने विश्व नव निर्माता बच्चों को देख रहे हैं। बाबा ने कहा जो दुनिया वाले तो है ना, नया दिन एक, नया वर्ष एक दिन मनाते हैं, और हम बच्चे, हम ब्राह्मण, हम ब्राह्मण जो हमारा ये जो संगम युग है, संगम युग हर दिन नया वर्ष मनाते हैं, हर सेकंड हमारा नया वर्ष मनाते हैं। क्योंकि दुनिया वाले तो नया वर्ष एक जनवरी को मनाएंगे, दो को ज़्यादा ज़्यादा जनवरी के दो चार पाँच दिन जो मिलेगा, दस दिन बाद मिलेगा जब नया वर्ष मुबारक हो। और बाबा ने कहा आपका हर दिन नया अनुभव करते हो। बाबा ने कहा वो तो जो है ना हद के वर्ष का चक्र है, और हमारा क्या है, हमारा बेहद सृष्टि चक्र का नया संगम युग है। जो संगम युग है जिसको बाबा सौ वर्ष का कहता है, पांच हजार वर्ष में ये जो संगम युग, कल युग और सतयुग का संगम युग है।
संगम युग तो और भी आते हैं, लेकिन जो संगम युग इसमें बाकी है उतरती कला के संगम युग, सतयुग से त्रेता का संगम युग उतरती कला, त्रेता से द्वापर का उतरती कला संगम युग, द्वापर से कलयुग उतरती, ये कलयुग और सतयुग का जो बीच का संगम है ये चढ़ती कला का युग है। और इसमें हर एक युग में नवीनता ही नवीनता लानी है और नवीनता ही नवीनता है। तो बाबा ने कहा इस संगम युग जीवन में ना, ब्राह्मण जीवन में हम क्या अनुभव करते हैं, क्योंकि जो संगम पर हमें बाबा नॉलेज दे रहे हैं तो उस नॉलेज के द्वारा संगम पर बाबा आए और मुझे नॉलेज दी आदि मध्य अंत की, तो उस नॉलेज से मेरे अंदर क्या, मे, मेरे अंदर नई वृत्ति, नई दृष्टि और नई सृष्टि में आ गए हैं ना। क्योंकि जब बाबा नहीं मिला था हम कलयुग में थे, जैसे ही बाबा मिला हम संगम पर आए और संगम पर आते ही हमें क्या अनुभव हुआ कि मेरी वृत्ति बदल गई, मेरी दृष्टि बदल गई, मेरी सृष्टि बदल गई। क्योंकि हर दिन, हर समय, हर सेकंड नया लगता है ना, अनुभव होता है मुझे। बाबा ने कहा पहले जब कितने संबंध थे, कितने संबंधों को याद करना पड़ता था, और अब बाबा के साथ हमारा क्या संबंध है? बस बाप और बच्चे और भाई बहन। बाप दादा हो गए, हम बच्चे हो गए, और हम बच्चों का आपस में क्या है, भाई और बहन, और कोई नहीं, चाचा मामा ताऊ फूफा कुछ नहीं, सिर्फ ये छोटा सा परिवार बहुत बड़ा है, ब्राह्मण परिवार बहुत बड़ा है, लेकिन संबंध क्या है? संबंध हमारे बस बाप दादा और भाई बहन, हम बाप दादा के बच्चे, ये संबंध है, कोई लंबी लिस्ट नहीं है। और ये कितना निस्वार्थ प्यार है, इस प्यार में कोई भी लालच नहीं है, कोई भी स्वार्थ नहीं है, निस्वार्थ है ये प्यार। दुनिया में तो क्या स्वार्थ वाला प्यार है, और यहां क्या है, निस्वार्थ प्यार है। फिर बाबा ने कहा दुनिया वाले तो एक दो दिन मुबारक देते हैं ना, और बाप दादा क्या करते हैं? बाप दादा ने हम बच्चों को क्या सिखाया? बाप दादा के साथ मिलकर हम हर सेकंड, हर समय, हर आत्मा के प्रति शुभ भावना, शुभ कामना की मुबारक देते हैं। तो मैं आत्मा चेक करूं, सबसे आसान तरीका पुरुषार्थ को बढ़ाने का कि मैं हर समय हर आत्मा के प्रति शुभ भावना, शुभकामना, दुआएं देती रहूं, सबका भला हो, सब सुखी हो, सब आत्माएं भगवान के बच्चे हैं, सब भाई भाई हैं, सब बहुत अच्छे हैं, और सबके प्रति शुभ भावना, शुभकामना, शुभ भावना, शुभ, ये हमारे पुरुषार्थ को बढ़ाएगा। फिर पुरुषार्थ में मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। जब बाबा के सब बच्चे हैं, भगवान के बच्चे हैं, हम भाई बहन हैं, और सब आत्माओं का भला हो, सब आत्माओं का भला हो, सब सुखी रहे।
बाबा ने कहा दुनिया में भी जब मुबारक देते हैं ना तो आशीर्वाद क्या देते हैं? खुश रहो, सुखी रहो, शक्तिशाली हो, तंदुरुस्त रहो। और यहां बाबा क्या कहता है? तो बाबा ने कहा तो आप हर समय क्या सेवा करते हो? आत्माओं को नई जीवन देते हो। आप सबको भी बाप दादा ने नई जीवन दिए ना। अब जब से हम बाबा के बने तो हमें भी नई जीवन मिली और हम औरों को भी नई जीवन दे रहे हैं। देखो फिर बाबा हमें कितना नशा चढ़ाता है। बाबा ने कहा आप जैसा खुश नसीब, खुशी के खजाने से संपन्न, सदा सुखी और कोई हो सकता है क्या? तो मैं आत्मा जब से बाबा की बनी हूं, अब मेरे अंदर कोई और अपने अंदर अपने आप को कहीं मैं ऐसा तो नहीं अनुभव करती कि अभी मेरे में ये कमी है, ये है, ये ऐसे ऐसे संकल्प तो नहीं चलाती। मैं भगवान का बनाऊं, भगवान मुझे मिला है, तो मुझे कितना नशा होना चाहिए, आत्मिक नशा। तो मैं कितना खुश नसीब हूं, मेरे को बाबा ने कितने खुशी के खजाने दिए हैं, तो मैं सदा ये खुशी के खजाने में, सुखी के खजाने में अनुभव करता हूं। बाबा ने कहा ये जो नवीनता है ना, ऐसी नवीनता और ऐसी विशेषता आपके देवताई जीवन में भी नहीं है, क्योंकि देवताओं को पता ही नहीं होगा। अगर देवताओं को ये पता चले कि मेरे पास इस टाइम इतना कुछ है और आने वाले टाइम में मैं नीचे की तरफ जा रहा हूं, वो तो वैसे ही परेशान हो जाएंगे। अब कोई रईस आदमी को ये बोल दो कि बच्चे तेरा एक साल तो तू रईस है, फिर तू गरीब हो जाएगा, वो तो बेचारा एक साल रईसियत के भी दिन दुख से ही काटेगा कि मैं गरीब हो जाऊंगा। तो ऐसे हमें सतयुग में कोई ऐसा पता ही नहीं होगा, वहां सब आत्म अभिमानी होंगे, सब मस्त होंगे। बाबा ने कहा दुनिया वाले तो क्या खुशी मनाते हैं, नाचते हैं, गाते हैं, खाते हैं, और आप क्या करते हो? बाबा फिर बार बार कहता कि हर सेकंड आप नाचते रहते हो, गाते रहते हो, गाते रहते हो, और रोज क्या खाते हो? जब से बाबा के बने तो रोज क्या खाते हैं? ब्रह्मा भोजन, जिनको देवताएं भी तरसते हैं, और वो हम ब्रह्मा भोजन कहते हैं, क्योंकि भगवान की याद में बना हुआ, भगवान को भोग लगा के हम उसको खाते हैं। तो हम रोज क्या खाते हैं? ब्रह्मा भोजन खाते हैं। दुनिया वाले तो क्या करते हैं, लोग खास जो है ना पार्टीज करते रहते हैं, और हमारी रोज की पार्टी है। और हमारी रोज की पार्टी कैसे शुरू होती है? अमृत वेले से ही हम भगवान के साथ पार्टी करते हैं। पहले भगवान के साथ पार्टी करते हैं अमृत वेले, फिर बाबा हमें जब मुरली सुनाता है तो मुरली में हम ब्राह्मण परिवार के साथ मिलकर पार्टी करते हैं, सब मिलके भगवान के साथ एंजॉय करते हैं और रोज करते हैं। यानी कि साल में एक बार त्योहार है, हमारा तो पूरा संगम युग त्योहार ही त्योहार है, रोज ही त्योहार है, रोज ही भगवान के साथ पार्टी करना अमृत वेले, और फिर भगवान और भगवान के बच्चे परिवार मिलकर मुरली सुनते हैं।
तो आपस में मिलकर कितना हम नाचते और सुनते और गाते रहते हैं, क्योंकि ये कौन सा समय है? ये उत्साह का समय है। तो ये जो संगम युग है, हमें कितना उत्साह भरे जीवन से उड़ते रहते हैं हम इस जीवन में। और ब्राह्मण जीवन की बाबा ने आज श्वास बताई, ब्राह्मण जीवन की श्वास क्या है? उत्साह है। तो मैं आत्मा सारा दिन उत्साह में रहती हूं। कौन मिला है मुझे? दुनिया में अगर कोई सीएम और पीएम से मिल ले तो कितना नशा चढ़ जाता है, और मुझ आत्मा को कौन मिला है? स्वयं भगवान। तो कितना नशा रहेगा, कितनी श्वासें मेरी ऐसे चलती रहे, श्वासों श्वास उसकी याद में। तो बाबा ने कहा जैसे शरीर में श्वास की गति यथार्थ चलती है ना, तो अच्छी तंदुरुस्ती मानी जाती है। अगर कभी बहुत तेज गति से चले, कभी स्लो चले तो तंदुरुस्त नहीं माना जाएगा। तो ब्राह्मण जीवन अर्थात उत्साह, निराश वाला नहीं। कैसी भी परिस्थिति हो, कुछ भी हो जाए, लेकिन मुझे उत्साह नहीं छोड़ना, निराश कभी नहीं होना। क्योंकि बाबा ने हमें ड्रामा का राज बता दिया, सब कुछ तो क्लियर कर दिया, फिर हम किस चीज से निराश हों? सदा उत्साह में ही रहें, क्योंकि सारी आशाएं कौन को पूर्ण करेगा? एक बाबा ही तो कर रहा है हमारी सारी आशाएं पूर्ण। बाबा ने कहा तुम्हारा एक्यूपेशन, तुम्हारा एक्यूपेशन ही जब निराशावादी को आशावादी बनाना, तो तुम कैसे रह सकते हो निराशावादी? तुम्हें कैसे निराशा मिलेगी? हमें तो बाबा ने औरों को भी, जो आत्माएं निराश हैं, उनको भी आशावादी बनाना, तो ये सेवा करनी है, यही सेवा हमें बाबा ने दी है। बाबा ने कहा दुनिया में तो ना जो दिन आता है अच्छा वो दिन वाइज बताते हैं, आज ये दिन है, आज ये दिन है, उसका चक्कर लगाते हैं। और हम ब्राह्मणों का जो ये संगम युग है, ये सारा संगम युग जो है क्या कर रहा है? नवीनता का युग है। और हम फिर नई दुनिया की भी स्थापना कर रहे हैं। इसी समय संगम पर हम क्या कर रहे हैं? नई दुनिया भी इसी समय बनाते हैं, क्योंकि इस समय हमें नई दुनिया का ज्ञान भी दिया बाबा ने। और वहां नई दुनिया में नए पुराने का नॉलेज नहीं होगा। सतयुग में कोई नहीं होगा कि ये नई दुनिया है पुरानी दुनिया, वहां कोई नहीं होगा, क्योंकि हम संगम नए युग में नई दुनिया स्थापन कर रहे हैं। और किसके साथ मिलके? भगवान के साथ मिलके। फिर बाबा ने कहा सभी ने तपस्या वर्ष मनाना, क्योंकि 91 तपस्या वर्ष की मूर्ति जो सारी मुरलियां चली तपस्या पे चली। बाबा ने कहा इस तपस्या वर्ष में कोई नवीनता भी लाए हो या वही पुरानी चाल है? बाबा ने आज पुरानी चाल कौन सी बताई? बाबा ने कहा बच्चे कहते हैं योग अच्छा है, अनुभव भी अच्छा होता है, आगे भी बढ़ रहे हैं, धारणा भी बहुत फर्क है पहले से, अटेंशन भी बहुत अच्छा है, सेवा में भी वृद्धि अच्छी है, सारा कुछ अच्छा अच्छा करने के बाद ना फिर एक वो लेकिन का पूछ लगा देते हैं।
अब लेकिन का पूछ क्या है कि कभी-कभी ऐसा हो जाता है। बाबा ने कहा ये जो कभी-कभी का पूछ है ना, कब तक समाप्त करेंगे? बाबा पूछ रहे हैं, जो ये तुम बच्चे बोलते हैं ना, बाबा कभी-कभी मेरा अमृत वेला नहीं होता, कभी-कभी मेरी मुरली मिस हो जाती है, कभी-कभी मैं सेवा नहीं करता। तो बाबा ने कहा ये कभी-कभी की जो पूछ है ना, अब कब समाप्त करेंगे? बाबा ने कहा तपस्या वर्ष में ना यही नवीनता लाओ, ये जो लेकिन परंतु किंतु बट कभी-कभी ये सब समाप्त कर दो। बाबा ने कहा पुरुषार्थ व सेवा के सफलता की जो है ना संतुष्टता की परसेंटेज कभी बहुत ऊंची कभी नीची, तो बाबा ने कहा इसमें सदा श्रेष्ठ परसेंटेज की नवीनता लाओ। अब पुरुषार्थ स्टेप बाय स्टेप ऊपर जाए, नीचे ना आए कि कभी मेरा पुरुषार्थ ढीला हो गया कभी अच्छा हो गया। बाबा ने कहा ऐसा नहीं होना चाहिए, इसमें सदा परसेंटेज अच्छी होनी चाहिए। बाबा ने कहा, फिर उदाहरण दिया कि बाबा ने कहा जो डॉक्टर है ना, सबसे पहले क्या चेक करते हैं? कोई भी पेशेंट आता है तो सबसे पहले क्या चेक करते हैं? कोई भी आ जाए, किसी भी बीमारी का आ जाए, सबसे पहले तो क्या करेंगे? ब्लड प्रेशर ही चेक करेंगे। और बाबा ने कहा कभी ब्लड प्रेशर ऊपर हो नीचे हो है तो क्या होता है? जब भी तो तबीयत खराब होती है, और कभी नीचा चला जाए कभी ऊपर चला जाए, वो तो डॉक्टर वो ब्लड प्रेशर देखते हैं। और बाबा हमारा क्या देख रहा है? बाप दादा पुरुषार्थ का प्रेशर देखते हैं, बहुत अच्छा है, लेकिन कभी-कभी जंप मारता है। और बाबा हमारा पुरुषार्थ का ब्लड प्रेशर जो प्रेशर देख रहे हैं, तो मेरा पुरुषार्थ का प्रेशर कैसा है कि मैं स्टेप बाय स्टेप मेरा ऊपर ही जा रहा है। वहां तो ब्लड प्रेशर को तो जो दे रखा डॉक्टर ने भी 80 से 120 होना चाहिए, होना चाहिए, लेकिन बाबा कहता है मेरा प्रेशर तो ऐसा है कितना ऊपर जाते रहो, नीचे मत आओ, ऊपर की तरफ बढ़ते रहो। फिर बाबा ने कहा इस सारी सभा में ना इनाम लेने के हकदार कौन है, कौन इनाम लेंगे? तो बाबा ने कहा ना जो ये छह महीने के अंदर तीन प्रकार की संतुष्टता प्राप्त की, जिन्होंने इन छह महीनों में, बाबा ने होमवर्क दिया होगा कि छह महीनों में तीन प्रकार की संतुष्टता को प्राप्त करना, और उसमें बाबा ने आज बताया कौन कौन सी तीन प्रकार की संतुष्टता। बाबा ने कहा पहली संतुष्टता जो है ना, स्वयं अपना साक्षी बन चेक करो। अब क्या चेक करना, बाबा ने बताया स्वयं के चार्ट से स्वयं सच्चे मन सच्चे दिल से संतुष्ट हैं। अब सबसे पहला चेक करना कि जो मैं रोज चार्ट लिखता हूं उस चार्ट को मैं बस एक नियम अनुसार लिखता हूं, या मैं उस चार्ट को जब लिखता हूं तो मुझे खुशी होती है, मुझे संतुष्टता मिलती है कि मैं कुछ ना कुछ बढ़ोतरी कर रहा हूं।
मतलब मैं इस चार्ट को लिखने से सच्चे दिल से मैं संतुष्ट हूं, हाँ कि मेरा ये चार्ट दिन प्रतिदिन आगे प्रगति को पा रहा है, मेरा परिवर्तन हो रहा है। जब चार्ट लिखेंगे तो खुशी होगी, नहीं तो क्या होगा, बस खाली ऐसे ही कर दिया टिक टिक टिक, वो नहीं करनी। फिर बाबा ने आज दूसरा बताया कि दूसरा क्या था इनाम के लेने के हकदार जो होंगे। दूसरा पॉइंट बाबा ने कहा, जिस विधि पूर्वक बाप दादा याद के परसेंटेज को चाहते हैं, अब जो बाबा चाहता है कि याद कैसी हो, उसी विधि पूर्वक मन वचन कर्म और संपर्क में संपूर्ण चार्ट रहा, अर्थात बाप भी संतुष्ट हो। अब याद के चार्ट को बाबा देख रहे हैं। अब याद के चार्ट से अगर बाबा संतुष्ट है तो इसका मतलब मेरी याद अच्छी है। क्या मैं मन से, वचन से, कर्म से और संपर्क में जिससे भी मैं मिल रहा हूं, जिससे भी मैं बात कर रहा हूं, वो मैं बिल्कुल एक्यूरेट कर रहा हूं, मेरा योग कितना है। अगर बाबा संतुष्ट है तभी तो है, बाबा के संतुष्टि के हिसाब से मुझे ये चलना है। फिर तीसरा बाबा ने कहा कि ब्राह्मण परिवार हमारे श्रेष्ठ योगी जीवन से संतुष्ट रहा। ब्राह्मण परिवार, बाहर वाले तो बाद की बात है, पहले मेरा ब्राह्मण परिवार मुझसे संतुष्ट है कि मेरा जो जीवन है, मेरे में कोई ऐसी आदत तो नहीं है जिससे मेरे से ब्राह्मण ही परेशान है। तो मुझे बाप को संतुष्ट करना, अपने आप को संतुष्ट करना और ब्राह्मण परिवार को संतुष्ट करना। तो वो संतुष्ट कैसे होंगे? मुझे अपने पुरुषार्थ पर पूरा अटेंशन देना है। तो बाबा ने कहा तो तीन प्रकार की संतुष्टता अनुभव करना अर्थात प्राइज के योग्य बनना। तो इसलिए बाबा ने कहा विधि पूर्वक आज्ञाकारी बन, चार्ट रखने की आज्ञा पालन की। चार्ट लिख रहे हैं लेकिन विधि पूर्वक। बाबा ने कहा तो ऐसे आज्ञाकारी को भी मार्क्स मिलती है। अब जो ऐसे आज्ञाकारी होंगे उनको नंबर मिलेगा। फिर आज बाबा ने यथार्थ तपस्या की निशानी बताई कि जो यथार्थ तपस्या वो क्या है, कर्म, संबंध और सं-, संस्कार। बाबा ने कहा कर्म, संबंध और संस्कार तीनों में नवीनता की विशेषता स्वयं भी अनुभव हो, स्वयं को भी अनुभव हो और औरों को भी अनुभव हो। अब तपस्या की निशानी जो बाबा बताई नहीं, बाबा ने क्या कहा कि कर्म, संबंध और संस्कार, ये तीनों में नवीनता आनी चाहिए। कहीं ऐसा तो नहीं मेरे पहले पुराने संस्कार हैं वही चले आ रहे हैं, मैं जैसे पहले पुराने कर्म करता था वही करता आ रहा हूं, संबंध है तो मेरे ऐसे ही है, नहीं, हर एक चीज में नवीनता हो।
बाबा ने कहा यथार्थ चार्ट का अर्थ है हर सब्जेक्ट में प्रगति अनुभव हो, परिवर्तन अनुभव हो। बाबा ने कहा परिस्थितियां व्यक्ति द्वारा व प्रकृति द्वारा या माया द्वारा आना यह ब्राह्मण जीवन में तो आएंगी आएंगी। बाबा ने कहा आनी ही आनी है, लेकिन उससे मेरी स्वयं की स्थिति कितनी शक्तिशाली रही। कहीं ऐसा तो नहीं परिस्थिति में आकर मेरा जो है ना शक्ति कम हो गई, मैं परिस्थिति के प्रभाव में ही ऐसा ढीला हो गया, कमजोर हो गया। बाबा ने फिर आज स्मृति और समर्थी के लिए बताया कि स्मृति और समर्थी ना दोनों साथ साथ रहना, इसको कहेंगे नंबर वन प्राइज के योग्य। तो मैं आत्मा सारा दिन मुझे स्मृतियों में याद रहता है, स्मृति में याद रहता है कि मैं कौन हूं, और मैं, मेरे में समर्थी भी है, इतनी शक्तिशाली है। तो बाबा ने कहा इन दोनों में प्राइज लेनी है। अगर हमारी इसमें परसेंटेज में रहना है तो मतलब क्या होगा, इसको नंबर वार की लिस्ट में कहेंगे, समझा? अगर, अगर हमारी स्थिति सही नहीं है, स्मृति और समर्थी दोनों साथ साथ होनी चाहिए। अगर नहीं है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं गड़बड़ है। फिर बाबा ने आज कहा कि अंगद समान मन बुद्धि रूपी पांव को हिलाना नहीं, अचल रहना है। हमने कहा बीती में अगर कोई हलचल भी हुई ना हो, उसको संकल्प में भी स्मृति में नहीं लाना, फुल स्टॉप लगाना। अब मैं आत्मा कैसी भी परिस्थिति हो, कितनी जल्दी मैं फुल स्टॉप लगाती हूँ, कितनी पावरफुल ब्रेक से मैं उस बात को खत्म करती हूँ। तो मुझे हर बात को बिंदी लगानी आनी चाहिए, जल्दी से जल्दी पावरफुल ब्रेक, उसमें ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना। फिर बाबा ने कहा जो वर्तमान को ना बाप समान श्रेष्ठ सहज बनाना और भविष्य को सदा सफलता के अधिकार से देखना, इस विधि से सिद्धि को प्राप्त करना। अब विधि बाबा ने बता दी, अगर मैं बाबा की विधि के अनुसार चलता हूं तो मेरे को सिद्धि प्राप्त होगी होगी। बाबा ने कहा कल से नहीं अभी से करना है, कल पर तो कोई बात छोड़नी नहीं है। जो काम करना, जो बाबा ने कार्य दिया, अभी से इसी सेकंड से शुरू करना। बाबा ने कहा जो स्मृति मास के थोड़े समय को बहुत काल का संस्कार बनाओ। यह विशेष वरदान विधि पूर्वक प्राप्त करना। बाबा ने कहा जो वरदान है ना, इस वरदान को भी विधि पूर्वक प्राप्त करना है, क्योंकि वरदान का अर्थ यह नहीं कि अलबेले बनो। जब वरदान दिया तो उस वरदान को अपने अंदर समाना और उसको, उसके ऊपर कार्य करना, अलबेला नहीं बनना।
पुरुषार्थ करना, पुरुषार्थी बनना है। फिर बाबा के आगे कुमारियां बैठी थी, बाबा ने कुमारियों के लिए पूछा कि यहां से जाओगे तो घर में जाओगे या सेंटर पे जाओगे, क्या करोगे? फिर आज बाबा ने वरदान दिया। बाबा ने वरदान में कहा निमित्त और निर्माण भव। बाबा ने कहा अपनी सर्व जिम्मेवारियों का बोझ बाप को दे स्वयं हल्का रहने वाले निमित्त और निर्माण भव। अब बाबा ने वरदान दे दिया, अब मैं आत्मा अपने आप चेक करूं, अपने को चेक करूं कि मैंने सारी जिम्मेवारियों को बोझ बाप को दे दिया, ट्रस्टी बन के रह रहा हूं मैं। बाबा ने कहा जब अपनी जिम्मेवारी समझ लेते हो ना तो माथा भारी होता है सच में। और जब बाबा कहते हैं बाबा सब कुछ तेरा, एक सेकंड में हल्का हो जाता आदमी, एक सेकंड में आत्मा हल्की हो जाती है कि बाबा सब कुछ तेरा, मैं भी तेरा, मैं तो तेरी गोद में बैठा हूं, तू जान तेरा काम जान। जिम्मेवार बाप है, मैं निमित्त मात्र हूं। जिम्मेवार बाबा है, मैं तो निमित्त मात्र हूं। बाबा ने जो कहा मुझे हाँ जी करके वो पाठ पक्का करना है, वो कार्य करता जाना है। ये बाबा का कार्य है, बाबा करा रहा है, बाबा जाने। बाबा ने कहा ये स्मृति हल्का बना देती है, इसलिए अपने पुरुषार्थ का बोझ, सेवाओं का बोझ, संपर्क संबंध निभाने का बोझ, सब छोटे मोटे बोझ बाप को देकर हल्के हो जाओ। कोई भी अपने ऊपर बोझ मत रखो कि मुझे ये सेवा करनी है उसके लिए हलचल हो गई है, या मुझे अपना पुरुषार्थ करना है, या संबंध संपर्क, कोई बोझ, सब कुछ बाप को दे दो। बाबा ने कहा अगर थोड़ा भी संकल्प आया कि मुझे करना पड़ता है, मैं ही कर सकता हूं, तो यह मैंपन भारी बना देगा। भारी नहीं होना और निर्माणता भी नहीं रहेगी। तो मुझे क्या करना है, सब कुछ बाबा को सौंप देना है। बाबा करण करावन आ रहा है, करा रहा है, मैं तो बस बाबा ने मुझे इंस्ट्रूमेंट बना रखा है, जो मुझसे कराना कर देना, लेकिन मेरा कुछ नहीं। बाबा ने कहा निमित्त समझने से निर्माणता का गुण भी स्वतः आ जाता है। जब निमित्त समझेंगे तो फिर निर्माणता का गुण भी आ जाएगा। फिर आज बाबा ने स्लोगन में कहा संतुष्ट मनी वह है जिसके जीवन का श्रृंगार संतुष्टता है। अब संतुष्ट मनी बनना है तो मैं अपने सारे जीवन में कितना संतुष्टता का श्रृंगार करती हूं। अब संतुष्ट मनी बनना है तो मुझे अपने पूरे जीवन में संतुष्टता का श्रृंगार, मतलब हर चीज में मैं संतुष्ट हो जाऊं, हर चीज में, छोटी से लेकर बड़ी तक। बहुत सारी चीजें आती हैं, छोटी छोटी बातों पे असंतुष्ट हो जाते हैं। तो मुझे अब मैं बाबा का बनाऊं, बाबा मैं हर चीज से संतुष्ट हूं, जो मिली उससे संतुष्ट, जो नहीं मिली उससे भी संतुष्ट।
om shanti. अब हम सब फरिश्ते उड़ चले विश्व ग्लोब पर। बाप दादा की किरणें मुझ पर आ रही हैं और मुझसे सारे विश्व में जा रही हैं। सारे विश्व की आत्माएं सतो प्रधान होती जा रही हैं और मैं फरिश्ता बाबा के साथ सूक्ष्म वतन में बाबा से दृष्टि लेते हुए वरदानों से भरपूर होकर वापस इस देह रूपी मंदिर में हूँ। बाबा की किरणें मुझ पर आ रही हैं, मुझसे चारों ओर फैल रही हैं। चारों ओर की आत्माएं सुख, शांति, आनंद, प्रेम और पवित्रता से भरपूर हो रही हैं। om shanti. शुक्रिया बाबा, हर एक आत्मा का दिल से शुक्रिया।